Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी यानी कि सामाजिक अध्ययन का जो नवीनतम पाठ्यक्रम आया है 2021 में, उस पाठ्यक्रम के अनुसार राजस्थान के भूगोल में दोस्तों राजस्थान की प्रमुख नदियों से संबंधित आज मैं आपके लिए टॉप साठ प्रश्न लेकर आया हूं। ये साठ प्रश्न है। Aaradhya RAS academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। ज़्यादा समय नहीं लगेगा दोस्तों, 20 से 25 मिनट का समय लगेगा, जिसमें आप ये प्रश्न है वो आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। परचा बावड़ी किस जगह स्थित है? परचा बावड़ी कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके सामने है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रामदेवरा जैसलमेर में स्थित है परचा बावड़ी। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बूंदी की फूल सागर झील का निर्माण किसने करवाया था? बूंदी की जो फूल सागर झील है, इस झील का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों आपको इसका राइट आंसर पता होना चाहिए, तो वो है कौन? तो रानी फूललता, रानी फूललता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे रानी फूल कंवर भी है और रानी फूललता भी है, तो आपको याद रखना है फूललता। ठीक है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मानसागर झील कहाँ स्थित है? दोस्तों मानसागर झील है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये जयपुर में है। याद रखना आपको, मानसागर झील कहाँ पर है? जयपुर में। सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चार नंबर प्रश्न है, राजस्थान में खारे पानी की सर्वाधिक झीलें किस जिले में है? तो दोस्तों सर्वाधिक खारे पानी की झीलें हैं वो नागौर जिले में है। ठीक है, कौन से जिले में है? नागौर जिले में। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, सुमेलित करना है, एक तरफ है बांध, दूसरी तरफ है संबंधित जिला। ठीक है, तो यानी कि कौन सा बांध कौन से जिले में है वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे माही बांध, तो ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये बांसवाड़ा में है। ठीक है, जाखम बांध जिसकी ऊंचाई इक्यासी मीटर है और दोस्तों ये प्रतापगढ़ में है। ठीक है, जवाई बांध है ये दोस्तों पाली में है और बीसलपुर बांध है ये टोंक जिले में है। ठीक है, तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे माही बांध बांसवाड़ा में, जाखम बांध प्रतापगढ़ में, जवाई बांध पाली में, बीसलपुर बांध टोंक जिले में है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार एक दो तीन, सॉरी चार एक दो तीन, यानी कि ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सिक्स नंबर प्रश्न है, कोठारी नदी पर मेजा बांध कहाँ बनाया गया है? कोठारी नदी पर मेजा बांध कहाँ बनाया गया है? तो वो है दोस्तों भीलवाड़ा में बनाया गया है कोठारी नदी पर मेजा बांध। तो डी नंबर ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए सात नंबर प्रश्न, किस झील की खुदाई का कार्य सर्वप्रथम मालवा की घेवरबाई के द्वारा किया गया, जिसकी छतरी आज भी झील के किनारे स्थित है? ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि किस झील की खुदाई का कार्य सर्वप्रथम मालवा की घेवरबाई के द्वारा किया गया था, जिसकी छतरी आज भी झील के किनारे स्थित है। यानी कि कौन सी झील के किनारे घेवरबाई की छतरी आज भी स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राजसमंद झील। ठीक है, राजसमंद झील के किनारे दोस्तों घेवर माता का मंदिर भी स्थित है। नेक्स्ट, व्यास परियोजना के द्वितीय चरण का निर्माण किया गया। तो व्यास परियोजना के द्वितीय चरण का निर्माण है में दोस्तों किसका निर्माण किया गया था? तो वो है दोस्तों पोंग बांध का। ठीक है, व्यास परियोजना के द्वितीय चरण में पोंग बांध का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट आगे देखिए नाइन नंबर प्रश्न, इसमें देखिए उदयपुर जिले में निम्न में से कौन सा बांध स्थित नहीं है? उदयपुर जिले में कौन सा बांध है वो स्थित नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अजीत सागर। अजीत सागर बांध है ये उदयपुर जिले में स्थित नहीं है। उदय सागर, सोम कागदर परियोजना और स्वरूप सागर, ये तीनों बांध है ये उदयपुर में है, लेकिन अजीत सागर बांध यहाँ पे गलत दे रखा है उदयपुर। तो अपना right answer A number option. Next है जिगजैग बांध किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों जिगजैग बांध है ये कौन से जिले में स्थित है? तो ये बूंदी में स्थित है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए, एक तरफ जिला है दूसरी तरफ राजस्थान के बांध है, तो अपने को बताना है कि कौन सा बांध है वो कौन से जिले में है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जयपुर। अब जयपुर में कौन सा बांध है? तो दोस्तों जयपुर में कौन सा बांध है? तो रामगढ़ बांध है, ठीक है। दौसा में कौन सा बांध है? तो काला खोहा बांध है। धौलपुर में दोस्तों रामसागर है और भरतपुर में सेवर बांध है, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया, जयपुर में रामगढ़, दौसा में काला खोह है, धौलपुर में रामसागर और भरतपुर में सेवर बांध। ये राजस्थान के प्रमुख बांध हैं दोस्तों, जो मैंने अभी आपको बताए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें चार तीन दो एक, चार तीन दो एक यानी कि डी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है बारह नंबर का प्रश्न है, सुमेलित कीजिए, एक तरफ बांध है दूसरी तरफ संबंधित जिला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मोरेल बांध कहाँ पर है? तो ये दोस्तों सवाई माधोपुर में है, बिल्कुल सही है। मेजा बांध कहाँ पर है? तो ये भीलवाड़ा में है, ये भी इसमें सही है। पार्वती बांध है ये दोस्तों धौलपुर में है और बांकली बांध है ये जालोर में है, ठीक है। दोबारा देख लें, मोरेल बांध सवाई माधोपुर में, मेजा बांध भीलवाड़ा में, पार्वती बांध धौलपुर में, बांकली बांध जालोर में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क ख ग ग, ठीक है, क ख ग घ। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, जयपुर, अजमेर, ब्यावर और किशनगढ़ को पेयजल की आपूर्ति से संबंधित परियोजना है। जयपुर, अजमेर, ब्यावर और किशनगढ़ को पेयजल की आपूर्ति से संबंधित परियोजना है। तो दोस्तों यहाँ पे चार नाम दिए गए हैं, जयपुर, अजमेर, ब्यावर और किशनगढ़ को पेयजल की आपूर्ति है वो कौन सी सिंचाई परियोजना के तहत की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है बीसलपुर परियोजना के तहत की जाती है, ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बीसलपुर परियोजना राजस्थान की किस नदी पर क्रियान्वित की जा रही है? बीसलपुर परियोजना राजस्थान की किस नदी पर क्रियान्वित की जा रही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बनास नदी पर, ठीक है। तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शीत ऋतु में सर्वाधिक फ्लेमिंगो किस झील में आते हैं? तो शीत ऋतु में सर्वाधिक फ्लेमिंगो है ये कौन सी झील में आते हैं? तो इसका सही उत्तर है वो है दोस्तों सांबर झील में, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, 1705 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह ने किस झील के पास गुरु ग्रंथ साहब का पाठ करवाया था? 1705 ईस्वी में गुरु गोविंद सिंह ने किस झील के पास गुरु ग्रंथ साहिब का पाठ करवाया था? तो इसका सही उत्तर है वो है दोस्तों कौन सा?
तो वो है पुष्कर झील के किनारे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पुष्कर झील में सफाई का कार्य किस देश द्वारा हो रहा है? यानी कि कौन सा देश पुष्कर झील में सफाई का कार्य कर रहा है? तो वो है दोस्तों कनाडा, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पांचना सिंचाई परियोजना कौन से जिले में है? पांचना सिंचाई परियोजना है ये कौन से जिले में है? तो ये करौली जिले में है दोस्तों ये, ठीक है। तो ये इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट उन्नीस नंबर प्रश्न है, पुष्कर झील की आकृति किसके समान है? तो दोस्तों पुष्कर झील की आकृति है वो अर्धचंद्राकार है। कैसी है? अर्धचंद्राकार। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जयसमंद, मंगलसर, जयसागर, विजयसागर, हंस सरोवर प्रेम रत्नाकर बांध कहाँ स्थित है? दोबारा देखिए, जयसमंद, मंगलसर, जयसागर, विजयसागर, हंस सरोवर, प्रेम रत्नाकर बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये दोस्तों सीधा सा सिंपल है, यहाँ पे यहाँ पे बांध पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अलवर जिले में, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आप देखो यहाँ पे जयसमंद, आप ऐसे सोच रहे हो कि उदयपुर आ रहा होगा, लेकिन उदयपुर नहीं है, यहाँ पे अलवर जिला है, याद रखना आपको। नेक्स्ट है, तापी बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों तापी बावड़ी है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये जोधपुर जिले में है, ठीक है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चोपड़ा झील किस जिले में है? चोपड़ा झील है वो कौन से जिले में है? तो दोस्तों पाली जिले में है चोपड़ा झील। नेक्स्ट है, हेमावास बांध स्थित है। तो दोस्तों हेमावास बांध है ये कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों पाली जिले में है ये हेमावास, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का पहला अकाल राहत कार्य किस झील में किया गया? तो पहला अकाल राहत कार्य कौन सी झील में किया गया? तो वो दोस्तों राजसमंद झील में किया गया, ठीक है। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जाट शासक राजा सूरजमल द्वारा निर्मित झील है। जाट शासक राजा सूरजमल द्वारा निर्मित झील है, तो वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों सुजान गंगा झील, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, ग्रेनाइट पत्थर एवं चूने से निर्मित बांध है। ग्रेनाइट पत्थर एवं चूने से निर्मित बांध है, तो वो कौन सा बांध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जवाई बांध, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, जयसमंद झील के सबसे बड़े टापू का नाम बाबा का भाखड़ा है, लेकिन सबसे छोटे टापू का नाम क्या है? तो दोस्तों सबसे बड़े टापू का नाम है बाबा का भाखड़ा और सबसे छोटे टापू का नाम है प्यारी। ठीक है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, झालावाड़ जिले में उजाड़ नदी से निर्मित बांध कौन सा है? झालावाड़ जिले में उजाड़ नदी पर निर्मित बांध कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भीम सागर बांध। ठीक है, नेक्स्ट, चंबल नदी पर निर्मित गांधी सागर बांध किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों गांधी सागर बांध है ये मध्य प्रदेश में है। चंबल नदी पर चार बांध बनाए गए हैं। ठीक है, देखिए गांधी सागर, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और कोटा बैराज। ठीक है, तो यहाँ पे गांधी सागर बांध है ये मध्य प्रदेश में है, बाकी के तीन हैं वो राजस्थान में है। आगे देखिए तीस नंबर प्रश्न, भराव क्षमता की दृष्टि से पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? भराव क्षमता की दृष्टि से पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो पश्चिमी राजस्थान का जो बांध पूछा है उसका नाम है दोस्तों जवाई बांध। ठीक है, तो ये जवाई बांध है ये पश्चिमी में ही आता है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान व भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो सबसे बड़े खारे पानी की झील है वो है दोस्तों इसमें सांभर झील, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस झील के बांध की आकृति धनुषाकार है? किस झील के बांध की आकृति धनुषाकार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राजसमंद झील की आकृति है वो धनुषाकार है। नेक्स्ट, सोडियम सल्फेट का कारखाना कहाँ है? तो दोस्तों सोडियम सल्फेट का कारखाना है ये डीडवाना नागौर में है। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट, सांभर झील की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो सांभर झील की समुद्र तल से ऊंचाई है वो दोस्तों तीन सौ सड़सठ मीटर है। कितनी है? तीन सौ सड़सठ मीटर। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में साल्ट म्यूजियम की स्थापना कब की गई? तो राजस्थान में साल्ट म्यूजियम की जो स्थापना है वो कब की गई? तो सॉरी, यहाँ पे देखो साल्ट म्यूजियम की स्थापना की गई तो दोस्तों कौन सी झील के तट पर की गई, ये अपने को इसको बताना है। तो दोस्तों जो सांबर साल्ट लेक पर, सांबर साल्ट लेक पर साल्ट म्यूजियम की स्थापना की गई थी। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सांबर झील को पर्यटन के क्षेत्र में किस नाम से पुकारा जाता है? तो दोस्तों किस नाम से पुकारा जाता है? तो ये पुकारा जाता है रामसर साइट के नाम से। ठीक है, याद रखना राजस्थान में दो रामसर साइट है, एक केवलादेव वाला और एक सांबर झील वाला। ठीक है, तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान कीजिए। सूची फर्स्ट में आपको यहाँ पे बांध दिख रहे होंगे और सूची सेकंड में आपको यहाँ पे जिला दिख रहा होगा। ठीक है, तो दोस्तों अपने को बताना है कि कौन सा बांध है वो कौन से जिले में स्थित है, वो बताना है आप। ठीक है, तो देखिए गागरीन बांध है वो दोस्तों कहाँ पर है? ये झालावाड़ में है। कहाँ पर है? झालावाड़ में। और देखिए यहाँ पे गर्राडा, गर्राडा बांध है ये दोस्तों ये बूंदी जिले में है। और मोरा सागर है ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये सवाई माधोपुर में है। और टोकरा बांध है ये दोस्तों कहाँ पर है? सिरोही जिले में है। ठीक है, तो दोस्तों दोबारा देखिए, गागरीन बांध झालावाड़ में, गर्राडा बांध बूंदी में, मोरा सागर बांध सवाई माधोपुर में और टोकरा बांध कहाँ है? सिरोही जिले में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें चार एक तीन दो, चार एक तीन दो, यानी कि डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सांबर झील के नमक उत्पादन कार्य हिंदुस्तान नमक कंपनी द्वारा किया जा रहा है, ये उपक्रम किसका है? सांबर झील में नमक उत्पादन का कार्य हिंदुस्तान नमक कंपनी द्वारा किया जा रहा है, तो ये कंपनी किसकी है? केंद्र सरकार की है या राज्य सरकार की है या निजी की है या किसी की नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें केंद्र सरकार की ये योजना है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पानी का ठहराव अधिकाधिक करने हेतु सेकंड पॉन्ड योजना कौन से जिले में प्रारंभ की गई है? पानी का ठहराव अधिकाधिक करने हेतु सेकेंड पॉन्ड योजना कौन से जिले में प्रारंभ की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डूंगरपुर में, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान टैंक पुनर्वास मैनेजमेंट परियोजना के अंतर्गत ग्यारह सौ अट्ठानवे लघु बांधों के पुनरुत्थान कार्य हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? राजस्थान टैंक पुनर्वास मैनेजमेंट परियोजना के अंतर्गत ग्यारह सौ अट्ठानवे लघु बांधों के पुनरुत्थान हेतु पुनरुत्थान कार्य हेतु भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है जापान के साथ में, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन सा बांध चंबल नदी पर नहीं बना है? तो कौन सा बांध चंबल नदी पर नहीं बना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है पोंग बांध, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बयालीस नंबर प्रश्न है, उदयपुर राज परिवार के राजमहल किस झील के किनारे स्थित है?
उदयपुर राज परिवार के राजमहल यानी कि सिटी पैलेस किस झील के किनारे स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों किस झील के किनारे? तो पिछोला झील के किनारे स्थित है। तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एशिया में चिनाई वाला सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो एशिया में चिनाई वाला सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो वो है जाखम बांध। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस झील पर मेजा बांध निर्मित किया गया है? तो दोस्तों किस झील पर मेजा बांध निर्मित किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें कौन सा? तो कोठारी नदी पर दोस्तों ये मेजा बांध निर्मित किया गया है। नेक्स्ट है, जैसलमेर स्थित गजरूप सागर झील का निर्माण किसने करवाया था? जैसलमेर स्थित गजरूप सागर झील का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था दोस्तों किसने? केसरी सिंह ने करवाया था। ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से चित्तौड़ जिले में स्थित बांध है। तो चित्तौड़ जिले में स्थित बांध कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें भीम सागर बांध है, वो चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, गड़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों गड़सीसर सरोवर है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये जैसलमेर में है गड़सीसर सरोवर। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सांकड़ा बांध किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों सांकड़ा बांध है ये अलवर जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? अलवर जिले में। नेक्स्ट है, निम्न सॉरी किस जिले में नारायण सागर बांध स्थित है? तो नारायण सागर बांध है ये दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो ये अजमेर में स्थित है नारायण सागर बांध। नेक्स्ट है, पन्ना लाल शाह द्वारा निर्मित कराया गया पन्नालाल शाह तालाब कहाँ स्थित है? पन्नालाल शाह द्वारा निर्मित कराया गया पन्नालाल शाह तालाब कहाँ स्थित है? तो ये दोस्तों कहाँ पर है? तो ये खेतड़ी झुंझुनू में स्थित है। ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जयसमंद झील पर सात छोटे बड़े टापू हैं, सबसे बड़े टापू का नाम क्या है? तो सबसे बड़े टापू का नाम है बाबा का भाकड़ा और सबसे छोटी टापू का नाम है दोस्तों प्यारी। ठीक है, यहाँ पे बड़े का पूछा है तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बावन नंबर प्रश्न है, चंबल परियोजना के अंतर्गत बांधों में कौन सा बांध राजस्थान में नहीं है? चंबल परियोजना के अंतर्गत बने बांधों में राजस्थान में कौन सा बांध नहीं है? तो देखिए गांधी सागर बांध है ये राजस्थान में नहीं है, बाकी के तीनों बांध हैं ये राजस्थान में है। ठीक है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किशोर सागर तालाब किस शहर में स्थित है? तो दोस्तों किशोर सागर तालाब है ये किस शहर में स्थित है? तो ये कोटा में स्थित है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सांबर झील में नहीं गिरने वाली नदी है। तो दोस्तों सांबर झील में नहीं गिरने वाली नदी है वो कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सी?
तो वो है कांतली नदी। तो बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सांबर झील का अपवाह क्षेत्र कितने वर्ग किमी है? सांबर झील का अपवाह क्षेत्र कितने वर्ग किमी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों 500 वर्ग किमी। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील सांबर झील का अधिकांश भाग किस जिले में स्थित है? तो अधिकांश भाग है ये जयपुर जिले में है सांबर झील का। ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए सत्तावन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सी मध्यम सिंचाई परियोजना झालावाड़ जिले से संबंधित नहीं है? निम्न में से कौन सी मध्यम सिंचाई परियोजना झालावाड़ जिले से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों आपको सीधा सा साफ ही दिख रहा है कि जो पांचना बांध है वो करौली में है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन। हरिश्चंद्र सागर, छापी और भीम सागर परियोजना है ये झालावाड़ जिले की है। ठीक है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है अट्ठावन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ बांध है दूसरी तरफ स्थान है, यानी कि कौन सा बांध कहाँ पर स्थित है ये अपने को इसमें बताना है। देखिए जवाहर सागर, जवाहर सागर बांध है ये कहाँ पर है? कोटा में। राणा प्रताप सागर बांध है ये चित्तौड़गढ़ में है, और बजाज सागर बांध है ये बांसवाड़ा में है, और उम्मेद सागर बांध है ये भीलवाड़ा में है। ठीक है, दोबारा देखिए, जवाहर सागर बांध कोटा में, राणा प्रताप सागर बांध चित्तौड़गढ़ में, उमेद सागर बांध भीलवाड़ा में, और बजाज सागर बांध यानी कि, अ, माही बजाज सागर बांध की बात हो रही है यहाँ पे, तो ये बांसवाड़ा में है। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा B A D C, B A D C यानी कि डी नंबर का ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुहाने से उद्गम की ओर चंबल नदी पर स्थित बांधों का सही क्रम क्या है? तो दोस्तों जैसे ही चंबल नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है, मध्य प्रदेश में एक बांध का निर्माण हो जाता है, ठीक है, उसका नाम है गांधी सागर। ठीक है, अब गांधी सागर के बाद में दोस्तों, बांध का यहाँ पे देखिए मुहाने से उद्गम की ओर, यानी कि दोस्तों यूं चले गए, ठीक है, यूं नहीं, अगर अपन यूं चलें तो इसका क्रम हो जाएगा क्या कि सबसे पहले पहले आएगा गांधी सागर, फिर उसके बाद में जवाहर सागर, फिर उसके बाद में राणा प्रताप सागर, और फिर उसके बाद में कोटा बैराज। ठीक है, ये क्रम होगा, ये उद्गम से मुहाने की तरफ होगा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि मुहाने से उद्गम की तरफ, यानी कि अपने को उल्टा बताना है। कोटा बैराज, कोटा बैराज के बाद में राणा प्रताप सागर। अब आप यहाँ पे राणा प्रताप सागर देखिए कहाँ पर है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है वो आप इनको छोड़ दीजिए। ठीक है, तो आप तो ये याद रखना कि चार बांध हैं। ठीक है, गांधी सागर, गांधी सागर के बाद में जवाहर सागर, जवाहर सागर के बाद में राणा प्रताप सागर और राणा प्रताप सागर के बाद में दोस्तों यहाँ पे कोटा बैराज। ठीक है, ऐसे याद रख लेना इनको, इनको आप छोड़ दीजिए। नेक्स्ट साठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान में मिट्टी का बना बांध कौन सा है? तो राजस्थान में मिट्टी का बना बांध है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों पांचना बांध। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज राजस्थान की प्रमुख नदियां यानी कि अपवाह तंत्र से संबंधित टॉप साठ प्रश्न हैं वो मैंने आज आपको करवा दिए हैं। कल भी मैं एक और टॉपिक लेके आऊँगा, ठीक है, उससे संबंधित अपन पचास क्वेश्चन भी करेंगे। दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।